Hello friends, welcome to IT index. आज के वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि प्रीवियस में हम लोगों ने जो वीडियोस कंप्लीट किए हुए हैं वो सभी वीडियोस मैंने ट्रिपल पी इनकैप्सुलेशन के बारे में बात की थी, राइट। इसलिए मैंने अभी तक की जो प्रीवियस पे वीडियोस बनाया है उसमें जो दो राउटर्स आपस में मैंने कनेक्ट किया था, मीन्स आईएसपी टू कस्टमर जो कनेक्टिविटी की थी वो with help of serial interface connectivity की थी, मतलब सीरियल लिंक के थ्रू कनेक्टिविटी था, point to point network type था, ओके। बट अभी मैं जो बताने वाला हूँ वो आपको बात करने वाला हूँ ट्रिपल पीओई के बारे में। मतलब ट्रिपल पीओई का मतलब ये हो गया point to point over Ethernet configuration और ऑथेंटिकेशन के बारे में डिस्कस करेंगे। बेसिकली सीरियल इंटरफेस की अगर बात करें तो सीरियल इंटरफेस में बाय डिफ़ॉल्ट तो H D L C encapsulation था, बट उसको हम चेंज करके ट्रिपल पी इनकैप्सुलेशन इनेबल कर सकते थे। बट इधर जो मैंने कनेक्टिविटी की हुई है वो इथरनेट पोर्ट के थ्रू की हुई है, आप ध्यान से देखिए। इथरनेट पोर्ट के थ्रू मैंने दो राउटर को कनेक्ट किया हुआ है, एक राउटर को मैंने आईएसपी बोला हुआ है और दूसरे राउटर को मैंने कस्टमर बोला हुआ है, राइट। टोपोलॉजी के अंदर आपको समझ में आ रहा होगा ये आईएसपी है, ये कस्टमर है। एक्चुअली जब ट्रिपल पीओई की हम लोग बात करते हैं तो ट्रिपल पीओई के टू कंपोनेंट्स हो गए, आप ऐसे समझिए। जब भी कॉन्फ़िगर करेंगे तो ट्रिपल पीओई इस तरीके से कॉन्फ़िगर करते हैं कि एक ट्रिपल पीओई सर्वर बनता है और दूसरा साइड ट्रिपल पीओई क्लाइंट बनता है, राइट। तो ट्रिपल पीओई के दो कंपोनेंट्स आप मान लीजिए, एक तो सर्वर साइड हो गया और एक क्लाइंट साइड हो गया। सर्वर साइड का मीनिंग क्या है कि देखिए जो इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर है, देखिए ब्रॉडबैंड का जो राउटर है ना, बहुत सारे लोगों ने ब्रॉडबैंड का कनेक्शन के बारे में जानते ही होंगे कि इंटरनेट का ब्रॉडबैंड कनेक्शन होता है। तो ब्रॉडबैंड जब कनेक्शन हम लोग लेते हैं तो जो राउटर है, जिस राउटर पे इंटरनेट की लाइन आती है वो एक कस्टमर एंड का राउटर होता है, वो अपने एंड का राउटर होता है, राइट। बट जो इंटरनेट की लाइन आ रही वो सर्विस प्रोवाइडर एंड से आ रही, तो जो सर्विस प्रोवाइडर एंड से आ रही तो सर्विस प्रोवाइडर एंड जो होगा वो ट्रिपल पीओई सर्वर बनेगा, और जो ब्रॉडबैंड वाला राउटर जहाँ पे लगता है कस्टमर एंड पे, वो आपका ट्रिपल पीओई क्लाइंट होगा at the at the time of configuration of triple PoE, right. ये पॉइंट तो क्लियर हो गया। सेकेंड थिंग, मैं अभी ये बात कर रहा हूँ कि इथरनेट पोर्ट पे ट्रिपल पी इनकैप्सुलेशन तो पॉसिबल नहीं है। देखिए सीरियल इंटरफेस था, उसको H D F C encapsulation enable था, उस पर क्या इनेबल कर दिया हम लोगों ने, triple P encapsulation simple command के थ्रू इनेबल हो गया। बट इथरनेट पोर्ट पे ट्रिपल पी इनकैप्सुलेशन पॉसिबल नहीं है। वो क्यों नहीं पॉसिबल है, इसका लॉजिक समझिए। इसलिए नहीं पॉसिबल है क्योंकि देखिए अगर मैं बात करूं कि जो भी मैं are to, ये कस्टमर है, are to के थ्रू जो भी डेटा मैं ट्रांसमिट करूंगा इथरनेट जीरो बाई जीरो पोर्ट से, ध्यान से समझिएगा, मैं ये चीज़ बताना चाह रहा हूं कि डायरेक्टली इंटरफेस पे इथरनेट जीरो बाई जीरो पे ट्रिपल पी इनकैप्सुलेशन इनेबल क्यों नहीं कर सकते।
इसका मतलब बता रहा हूं, इसलिए इनेबल नहीं कर सकते क्योंकि इधर से जो फ्रेम जाएगा, सॉरी डेटा पैकेट जो इथरनेट जीरो बाई जीरो से ट्रांसमिट होगा, वो जो डेटा पैकेट होगा उसमें इथरनेट हेडर की इंफॉर्मेशन होगी प्लस आईपी हेडर की इंफॉर्मेशन होगी। इथरनेट हेडर को रिमूव नहीं कर सकते, ध्यान से समझिएगा बात, इथरनेट हेडर को रिमूव नहीं कर सकते बिकॉज जो भी डेटा हम लोग इधर से ट्रांसमिट कर रहे हैं वो डेटा इथरनेट स्विच के थ्रू पास होगा, क्योंकि यहाँ पर बीच में क्या लगे होंगे, स्विचेस लगे होंगे। तो लेयर टू स्विच के थ्रू अगर डेटा को फॉरवर्ड करना है, डेटा को पास कराना है डेटा ट्रैफिक को, तो उसके लिए लेयर टू हेडर की इंफॉर्मेशन अटैच होनी चाहिए, राइट। तो it means layer two header की इंफॉर्मेशन को रिमूव नहीं कर सकते। तो रिमूव नहीं कर सकते तो उसका सोल्यूशन क्या है? लेयर टू इंटरफेस पे डायरेक्टली इनकैप्सुलेशन इनेबल भी नहीं कर सकते क्योंकि लेयर टू हेडर की इंफॉर्मेशन को हम रिमूव नहीं कर सकते। इसलिए इसके लिए जो इसका सोल्यूशन है वो ये है, क्या इनेबल करना पड़ेगा हमको, ट्रिपल पीओई इनेबल करना पड़ेगा, right. Triple PoE means point to point, point to point protocol over ethernet, ठीक है। तो अब किस तरीके से इनेबल करते हैं इस चीज़ को देखते हैं, लेकिन लॉजिक समझ में ये आता है कि डायरेक्टली इथरनेट पोर्ट पे जाके ट्रिपल पी इनकैप्सुलेशन इनेबल नहीं होगा। उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, वर्चुअल इंटरफेस क्रिएट करने पड़ेंगे। उसके लिए हमको वर्चुअल इंटरफेस क्रिएट करने पड़ेंगे। और फाइनली होगा क्या, देखिए ध्यान से, अगर मैं बात करूं तो layer two header, ethernet header और आईपी हेडर की इंफॉर्मेशन अटैच होकर इधर से जाएगी, ठीक, ट्रांसमिट होगा इथरनेट जीरो बाई जीरो से डेटा। तो अब होना क्या है कि जब अगर मुझे इनकैप्सुलेशन करना है तो इनकैप्सुलेशन में मैं लेयर टू हेडर की इंफॉर्मेशन को रिमूव नहीं करूंगा। लेयर टू हेडर की इंफॉर्मेशन प्लस आईपी हेडर की इंफॉर्मेशन और प्लस ट्रिपल पी हेडर की इंफॉर्मेशन, जो ट्रिपल पी हेडर होगा वो eight bit long triple P header होगा, आप इतना समझिए एट बिट लॉन्ग होगा। तो आप ऐसे बोल सकते हैं कि फाइनली अगर मैं ऐसा बोलूं कि सबसे पहले आपका क्या हो गया, इथरनेट हेडर हो गया आपका, राइट, और इथरनेट हेडर के बाद ट्रिपल पी हेडर हो गया, ट्रिपल पी हेडर हो गया, एच से मैं हेडर रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, प्लस इसके बाद आपका आईपी हेडर हो गया, आईपी हेडर हो गया। इस तरीके से जो इंफॉर्मेशन होगी, राइट, जो ट्रिपल पी की इंफॉर्मेशन होगी वो इस तरीके से अटैच होगी, राइट, मीन्स इथरनेट हेडर की इंफॉर्मेशन डेटा पैकेट के अंदर अवेलेबल होगी, तभी डेटा लेयर टू जो स्विच होगा, लेयर टू इथरनेट जो स्विच होगा उसके थ्रू पास हो पाएगा।
क्लियर हो गई बात। अब किस तरीके से कॉन्फ़िगर करते हैं, तो कॉन्फ़िगरेशन वाला पार्ट आप देखिए। मैंने आपको बताया कि ट्रिपल पीओई के दो कंपोनेंट्स है, एक आपका सर्वर एक क्लाइंट। सर्वर आपका आईएसपी एंड पे होगा कॉन्फ़िगरेशन और क्लाइंट आपका कस्टमर एंड पे कॉन्फ़िगरेशन होगी, राइट। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम सर्वर की कॉन्फ़िगरेशन करते हैं और उसके लिए हमें वर्चुअल इंटरफेस क्रिएट करना पड़ेगा, क्योंकि डायरेक्टली मैं इथरनेट जीरो पे जाके ट्रिपल पी इनकैप्सुलेशन इनेबल नहीं कर सकता। तो उसके लिए मैं आर वन राउटर का कंसोल एक्सेस कर लेता हूँ, राइट, क्योंकि डायरेक्टली नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते मैंने आपको रीज़न बताया। फाइनली मैं कॉन्फ़िगरेशन मोड में आ जाता हूँ। पहले से देख लेता हूँ कोई इंटरफेस पे आईपी असाइन तो नहीं है। सो आईपी इंटरफेस ब्रीफ कर लिया मैंने। इधर कोई भी आईपी एड्रेस असाइन नहीं है। इथरनेट ज़ीरो बाई ज़ीरो की बात करूँ मैं तो ज़ीरो बाई ज़ीरो इस फिजिकल इंटरफेस पे हमें कोई भी आईपी एड्रेस असाइन नहीं करना है, इस बात को ध्यान रखना है, राइट। क्योंकि हमें क्या करना पड़ेगा, एक वर्चुअल इंटरफेस क्रिएट करना पड़ेगा, राइट। तो इसको मैं नो शट डाउन कर देता हूँ, एटलीस्ट पोर्ट अप कर लेता हूँ। और नो शट डाउन करने के बाद अब मुझे एक वर्चुअल इंटरफेस क्रिएट करना है, राइट। वर्चुअल इंटरफेस जो हम क्रिएट करेंगे उसके लिए एक वर्चुअल टेम्पलेट क्रिएट करेंगे। वर्चुअल इंटरफेस का मतलब एक टेम्पलेट बनाएंगे, उस टेम्पलेट को हम मैक्सिमम कितने टेम्पलेट्स क्रिएट कर सकते हैं, वन टू टू हंड्रेड नंबर्स तक दे सकते हैं। सपोज मैंने टेम्पलेट का नंबर दिया अलेवन, राइट। तो इंटरफेस मैंने एक वर्चुअल टेम्पलेट अलेवन बनाया। देखा जाए तो जो ये वर्चुअल टेम्पलेट क्रिएट हुआ है, जो मैंने इंटरफेस अभी वर्चुअली इंटरफेस क्रिएट किया हुआ है, बाय डिफॉल्ट इस वर्चुअल टेम्पलेट पे ट्रिपल पी इनकैप्सुलेशन इनेबल होगा। तो मैं आपको ये चेक भी करा सकता हूँ। मैं आपको इसको with help of do show interface virtual virtual template, wait wait do show, sorry template का मुझे नंबर भी तो देना होगा। इंटरफेस नंबर असाइन किया मैंने, अलेवन असाइन किया था, राइट। ये देखिए, तो इसको अगर मैं आपको शो कर रहा हूँ तो ये देखिए बाय डिफॉल्ट मैंने जो वर्चुअल इंटरफेस क्रिएट किया है, बाय डिफॉल्ट उस वर्चुअल इंटरफेस पे इनकैप्सुलेशन कौन सा इनेबल है, ट्रिपल पी इनकैप्सुलेशन इनेबल है, राइट। अगर आप इस पे इनकैप्सुलेशन की कमांड चलाइए, अगर पहले से नहीं है इसको आपको चेक कर लेना है। अगर कोई लैब इस तरीके की मिलती, सॉरी मुझे इंटरफेस पे जाना पड़ेगा, इंटरफेस, इस पे आप इनकैप्सुलेशन ट्रिपल पी इनेबल भी कर सकते हैं अगर नहीं है तो। वैसे बाय डिफॉल्ट इनेबल होगा, अगर किसी ने रिमूव कर रखा है, किसी ट्रबल शूटिंग लैब वगैरह में आप कर रहे हो तो देख सकते हो इस तरीके का, ठीक है। तो interface virtual template one encapsulation by default enable था, आप नहीं भी रन करोगे तब भी चलेगा। अब आपको वर्चुअल इंटरफेस पे आईपी एड्रेस असाइन करना है। सपोज मैंने one one two dot one dot one dot one assign किया, राइट। नो सर्ट करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये वर्चुअल इंटरफेस है। अब मैं फिजिकल इंटरफेस को ऑलरेडी मैंने नो सर्ट कर लिया था, मैंने इधर क्या कर दिया, एग्जिट कर दिया, राइट। अब आप एक बात समझिए, मैंने जो ध्यान से समझिएगा, पहला फेज क्या है, मैंने फर्स्ट कॉन्फ़िगरेशन ये की है कि एक वर्चुअल इंटरफेस इनेबल किया, क्रिएट किया और उस पर एक इंटरफेस पे आईपी एड्रेस असाइन किया। बट मुझे physical interface F S ethernet zero by zero पे जाके इसको कॉल कराना है, किसको, वर्चुअल इंटरफेस की इंफॉर्मेशन को। बट जो फिजिकल इंटरफेस है इथरनेट जीरो बाई जीरो, इस पर डायरेक्टली हम इस वर्चुअल टेम्पलेट को कॉल नहीं करा सकते। तो उसके लिए हमें क्या क्रिएट करना पड़ेगा, हमको एक बीबीए ग्रुप क्रिएट करना पड़ेगा, हमको एक बीबीए ग्रुप क्रिएट करना पड़ेगा। अब बीबीए ग्रुप की अगर हम लोग बात करें तो जस्ट मिनट, हाँ, triple POE BBA group triple POE. अब आप कोई नाम दे दीजिए, सपोज मैं इसको नाम दे देता हूँ IT index, right. ये बीबीए ग्रुप मैंने क्रिएट कर लिया और बीबीए ग्रुप के अंदर ध्यान से समझिएगा बात को, बीबीए ग्रुप में के अंदर मुझे इस वर्चुअल इंटरफेस को कॉल कराना है, इस वर्चुअल इंटरफेस को, राइट। क्योंकि मैं डायरेक्टली फिजिकल इंटरफेस पे वर्चुअल इंटरफेस को कॉल नहीं करा सकता, वर्चुअल टेम्पलेट को कॉल नहीं करा सकता। फिजिकल इंटरफेस पे मुझे इस बीबीए ग्रुप को कॉल कराना है। और आपके दिमाग में आ रहा होगा ये बीबीए ग्रुप है क्या? देखिए बीबीए ग्रुप का मतलब है ब्रॉडबैंड ग्रुप। बीबीए ग्रुप का मीनिंग है ब्रॉडबैंड ग्रुप, और इसको बोल सकते हो it is kind of VPN, it is kind of VPN. और ये जो मैंने क्रिएट किया हुआ है, जो जो बीबीए ग्रुप बनाया है, ये एक काइंड ऑफ टनल है, आप इसको एक टनल मान सकते हैं, राइट। क्योंकि मैं ये कमांड फिजिकल इंटरफेस पे जाके इसको कॉल कराऊंगा, लेकिन इसको कॉल कराने से पहले मुझे इस वर्चुअल टेम्पलेट को इस बीबीए ग्रुप में कॉल कराना होगा। तो उसके लिए मैं वर्चुअल टेम्पलेट को कॉल करा लेता हूँ। वर्चुअल टेम्पलेट मैंने 11 दिया था, मैंने इस पर कॉल करा लिया। फाइनली अब मुझे फिजिकल इंटरफेस पे जाके इस बीबीए ग्रुप को कॉल कराना है। बीबीए का मतलब है ब्रॉडबैंड ग्रुप, और ब्रॉडबैंड ग्रुप की बात करें तो ये एक काइंड ऑफ वीपीएन है, ठीक है। और इसको आप जो मैंने बीबीए ग्रुप करके triple POE IT index create किया है, ये एक काइंड ऑफ टनल है, आप इसको टनल बोल सकते हो, जिसके अंदर मैंने इस इंटर वर्चुअल इंटरफेस को कॉल करा लिया। अब फाइनली मैं इस बीबीए ग्रुप को फिजिकल इंटरफेस पे कॉल करा दूंगा। फाइनली मैं किस पे कॉल कराने वाला हूँ, फिजिकल इंटरफेस पे कॉल कराने वाला हूँ। Interface ethernet zero by zero, right. और इस इथरनेट जीरो बाई जीरो पे जाके ट्रिपल पीओई होगा आपका, और इनेबल कर देंगे। इसके बाद राइट ग्रुप है। अब ग्रुप नंबर जो भी नेम असाइन किया था मैंने IT index किया है, तो IT index, right. अब आपको समझ में आ रहा है कि मैंने ग्रुप क्यों क्रिएट किया था, क्योंकि इंटरफेस में, फिजिकल इंटरफेस के अंदर मुझे <coughs> बीबीए ग्रुप को कॉल कराना है। एंटर कर दिया।
इस तरीके से देखा जाए तो मैंने जो सर्वर साइड की config triple PoE server side की कॉन्फ़िगरेशन थी उसको मैंने कंप्लीट कर लिया। ओके, अब फाइनली मैं are to router पे आ जाता हूँ कस्टमर एंड पे, राइट। कस्टमर एंड की कॉन्फ़िगरेशन है तो कस्टमर एंड की कॉन्फ़िग सिंपल अगेन यहाँ पे भी इंटरफेस, फिजिकल इंटरफेस पे आपको कोई इंफॉर्मेशन प्रोवाइड नहीं करनी। इथरनेट ज़ीरो बाई ज़ीरो सॉरी, और मैं इसको नो सेट कर देता हूँ। अब मुझे यहाँ एक वर्चुअल इंटरफेस क्रिएट करना है, इंटरफेस डायलर के नाम से वर्चुअल इंटरफेस क्रिएट करेंगे, राइट। और डायलर में नंबर को ये असाइन कर देता हूँ, उधर टेन दिया था टेम्पलेट्स के अंदर और इधर मैंने अलेवन रखा है, ए सॉरी उधर अलेवन दिया था, इधर मैंने टेन रखा हुआ। ओके, अब इनकैप्सुलेशन, क्योंकि डायलर की अगर बात करोगे तो मैं बताऊं, जब मैंने वर्चुअल टेम्पलेट क्रिएट किया था उस टाइम आपको शो करके दिखाया था कि जो भी by default encapsulation triple P enable हो जाता है, राइट। बट अगर मैं डायलर की बात करूं तो इधर जो by default encapsulation H D L C run कर रहा होगा, ठीक है, मतलब इधर triple P encapsulation by default enable नहीं होता है क्लाइंट साइड में, इस बात को आपको ध्यान रखना है। अगर आप शो करके देखना चाहते हो तो मैं आपको चेक करा सकता हूँ, do show interface dialer ten, do show interface dialer ten. इधर मैं आपको दिखाऊं तो देखिए इनकैप्सुलेशन टाइप क्या है, H D L C, right. इधर इनकैप्सुलेशन टाइप H D L C, तो इधर मुझे क्या करना पड़ेगा, पहले तो इंटरफेस में आना है, इंटरफेस डायलर, और डायलर नंबर असाइन किया था मैंने टेन, और इस साइड में मुझे इनकैप्सुलेशन इनेबल कर देना है ट्रिपल पी, राइट, और आईपी एड्रेस असाइन कर देना one one two dot one dot one dot two and slash twenty four के अकॉर्डिंग। फिजिकल इंटरफेस को मैं नो सेट कर चुका हूं, तो इधर नो सेट की कोई रिक्वायरमेंट नहीं। लेकिन अगर मैं बात करूं तो उधर मुझे एक्चुअल में एक कमांड और चलानी पड़ेगी, डायलर ग्रुप क्रिएट करना पड़ेगा, डायलर पूल क्रिएट करना पड़ेगा। पूल है या ग्रुप है, wait wait wait, dialer pool, okay okay, मेरे से मिसिंग हो रहा था, तो डायलर पूल, डायलर पूल देना होगा। पूल का कोई एक नंबर असाइन कर देंगे, वन टू के बीच में तो फाइव ले लेता हूँ मैं, राइट। इस तरीके से देखा जाए तो मैंने एक वर्चुअल इंटरफेस क्रिएट किया डायलर, और आफ्टर that उसके अंदर पूल मैंने क्यों असाइन किया उसके पीछे रीज़न है। डायलर पूल इसलिए दिया है क्योंकि जब मैं फिजिकल इंटरफेस पे जाऊंगा तो उधर मुझे इंटरफेस को कॉल नहीं कराना है, उधर मुझे पूल को कॉल कराना होगा, राइट। ठीक है, इस बात को ध्यान रखना है। तो जैसे मैंने उधर फिजिकल सर्वर साइड में मैंने क्या किया था कि फिजिकल इंटरफेस पे जब मैं जाके कॉन्फी अप्लाई कर रहा था, मीन्स कॉल करा रहा था, तो उस कंडीशन में मैंने बीबीए ग्रुप को कॉल कराया था, डायरेक्टली वर्चुअल टेम्पलेट को कॉल नहीं कराया था। इस तरीके से इधर भी फिजिकल इंटरफेस की अगर हम बात करेंगे, एग्जिट करके मैं इंटरफेस इथरनेट ज़ीरो बाई ज़ीरो पे आता हूँ, ज़ीरो बाई ज़ीरो, तो इथरनेट ज़ीरो बाई ज़ीरो पे आके मैं डायरेक्टली अब कॉल कराऊंगा तो पूल को कॉल कराऊंगा, right. Triple POE, triple POE client होगा इस साइड में, हाँ, triple POE client dial pool number, pool number मैंने अभी क्या दिया हुआ था, ये देखिए फाइव नंबर दिया हुआ था, तो सेम फाइव नंबर मैं इधर कॉल करा दूंगा, राइट। इस तरीके से अगर बात करें तो देखिए क्या है, आपके सामने वर्चुअल इंटरफेस भी अप आ गया, लाइन प्रोटोकॉल भी अप आ गया, ये दोनों इंफॉर्मेशन अप आ गई, राइट। वर्चुअल इंटरफेस भी आ गया और लाइन प्रोटोकॉल। और देखिए मैं आपको एक पॉइंट और दिखा रहा हूँ, वेट वेट वेट, क्योंकि जो इंटरफेस है आर वन की बात करें, show I P interface brief, right, ये देखिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखिए जो इंटरफेस एक्चुअल में वर्क कर रहा है वो इंटरफेस है वर्चुअल एक्सेस 2.1। जो इंटरफेस एक्चुअली वर्क कर रहा है वो कौन सा है, virtual interface virtual access 2.1। तो जो भी चेंजेस अगर हम करेंगे वो किस में करेंगे, वर्चुअल एक्सेस 2.1 में करेंगे। ओके, ये चीज़ क्लियर हो गई। और R2 की अगर हम बात करें तो R2 पे भी मैं आपको शो आईपी इंटरफेस ब्रीफ करके दिखा रहा हूँ। तो इधर भी देखिए एक्चुअल में जो इंटरफेस पे अगर हम चेंजेस करेंगे तो वो किस पे करेंगे, डायलर 10 पे चेंजेस करेंगे। लेकिन इधर आपका वर्चुअल एक्सेस में किसी भी आईपी एड्रेस की इंफॉर्मेशन शो नहीं कर रहा है, क्यों, ये रीजन है। देखिए कस्टमर एंड का मतलब है क्लाइंट साइड, और क्लाइंट साइड पे आप वर्चुअल एक्सेस का कोई भी जो भी चेंजेस है वो पॉसिबल नहीं है, राइट। सर्वर एंड के चेंजेस आप क्लाइंट साइड पे तो नहीं कर सकते हो ना, इसलिए इधर किसी भी आईपी एड्रेस की इंफॉर्मेशन शो नहीं करना। जो भी चेंजेस करने आपको डायलर 10 में चेंजेस करने जो वर्चुअल इंटरफेस क्रिएट किया गया, राइट। तो I think आपको ये पॉइंट तो समझ में आया है कि किस तरीके से हम ट्रिपल पीओई की कॉन्फ़िगरेशन करेंगे, ओके, तो ट्रिपल पीओई की कॉन्फ़िगरेशन डन है, राइट। दोनों साइड में वर्चुअल इंटरफेस भी अप हो गया है। अगर मैं वर्चुअल इंटरफेस की बात करूं तो ये देखिए virtual access change state to up, ये भी शो कर रहा है। अब मैं ऑथेंटिकेशन भी क्रिएट कर सकता हूँ, मतलब अगर आप चाहो तो ऑथेंटिकेशन अप्लाई कर सकते हो। मैं आर वन एट से आपको ऑथेंटिकेशन चेक करके दिखाता हूँ कि कॉन्फ़िगरेशन मोड में आ गए और सिंपली इंटरफेस की अगर हम बात करें तो इधर हम लोग ऑथेंटिकेशन भी लगा सकते हैं, बट चीज़ों को थोड़ा सा डिटेल से समझने की ज़रूरत है। मैं इंटरफेस मैं सर्वर एंड पे हूँ, okay, interface virtual template, virtual template number था 11, अगर मुझे याद है तो वर्चुअल टेम्पलेट नंबर 11 मैंने कॉन्फ़िगर किया था और इस पर मैं इनेबल कर देता हूँ ट्रिपल पी ऑथेंटिकेशन, जैसे मैंने पहले किया हुआ था। चैप, चैप तो मैं प्रीवियस वीडियो के अंदर आपको बता चुका हूँ, तो मैं इसको एंटर कर लेता हूँ, right. Okay, line protocol down हो जाना चाहिए, बट नहीं है तो एक बार मैं clear triple P O E all कर लेता हूँ, रीसेट कर लेते हैं प्रोसेस को। Change state to down, right, change state to down, ये देखिए, राइट, अगेन नोटिफिकेशन आ गया कि चेंज स्टेट टू क्या है, डाउन शो कर रहा है आपका। तो एक साइड क्योंकि मैंने इनेबल कर दिया है, फिर भी मैं आर वन पे आ जाता हूँ और इधर यूज़र नेम पासवर्ड मुझे देना होगा, जैसे पहले करते थे हम लोग, user name password, password information, oh sorry user name मुझे देना होगा, user name Mukesh and password मैं सिस्को कर देता हूँ, डन। <coughs> अब मैं कस्टमर एंड पे, कस्टमर एंड पे फाइनली मेरे पास ओ आ जाते हैं कॉन्फ़िगरेशन मोड में। इंटरफेस डायलर, डायलर नंबर मैंने 10 दिया था इंटरफेस का, और इस साइड में मैं triple P CHAP host name, host name दिया मैंने Mukesh, right, and triple P CHAP password मैंने जो दिया हुआ है वो सिस्को। ओके, होस्ट नेम मैंने दे दिया Mukesh, password triple P CHAP Cisco, line protocol up हो जाना चाहिए।
clear triple P O E, ये देखिए लाइन प्रोटोकॉल की इंफॉर्मेशन अप हो गई। क्लियर कमांड चलाने से पहले आपका लाइन प्रोटोकॉल अप हो गया है। मैं चेक कराता हूँ, show IP interface brief, right. <coughs> देखिए डायलर का लाइन प्रोटोकॉल अप है, किसी भी तरह कोई कोई इशू नहीं है। अगर आप पिंग कराना चाहते हो तो पिंग भी करा सकते हो। पिंग कराने का मतलब one one two dot one dot one dot two के साथ, राइट। इस पर आप इंटरफेस पे डिफरेंट आईपी एड्रेसेस भी असाइन कर सकते हो। ये मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ। कॉन्फ़िगरेशन मोड में आ गए, इंटरफेस लूप बैक वन, मैं इधर एक आईपी एड्रेस असाइन कर देता हूँ, सपोज ten dot ten dot ten dot one, okay. ये लूप बैक है, जैसे मैंने प्रीवियस में आपको बताया था कि डिफरेंट नेटवर्क के आईपी एड्रेसेस अगर इंटरफेस पे हैं और ट्रिपल पी इनकैप्सुलेशन इनेबल है तो उसके डायरेक्टली कनेक्टेड इंटरफेस पे जो slash C I D R thirty two के साथ जो पीपीसीपी प्रोटोकॉल है वो क्या करता है, राउटिंग टेबल के अंदर उस रूट को इंस्टॉल कर देता है, राइट। ये बात मैंने प्रीवियस में डिस्कस की थी प्रीवियस वीडियोस के अंदर। ओके, लूप बैक क्रिएट किया। नाउ अब मुझे interface virtual templates, virtual template sorry dialer है, इंटरफेस कस्टमर एंड है ना, डायलर टेन, और इधर हमें IP unnumbered loopback one, right, IP unnumbered loopback one, और इस साइड में मुझे कमांड देनी है interface virtual template eleven IP unnumbered loopback one. Loopback one पे मुझे एक आईपी एड्रेस असाइन करना होगा, interface loopback one, IP address twenty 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 dot one two five five, right. <coughs> Okay, मैं आपको कस्टमर एंड पे चेक कराता हूँ। सो आईपी रूट, राइट। देखिए ध्यान से, कस्टमर एंड पे one one two dot zero dot zero slash thirty two के साथ इंफॉर्मेशन अपडेट हो रही है। क्लियर हो गई बात। अभी डिफरेंट नेटवर्क है, मैं अगर इंटरफेसेस की बात करूं तो मैं शो आईपी इंटरफेस ब्रीफ कर रहा हूं। अगर आप इसको डिटेल से देखें ध्यान से तो इधर असाइंड आईपी एड्रेस ten dot ten dot ten dot one है और आर वन पे जो असाइंड आईपी एड्रेस है शो आईपी इंटरफेस ब्रीफ, इधर आपका ट्वेंटी ट्वेंटी है, राइट। दोनों डिफरेंट नेटवर्क है।
और दोनों डिफरेंट नेटवर्क हैं। और उसके बाद मैंने क्योंकि ट्रिपल पीओई इनेबल कर दिया था, उसके बाद मैंने आपका जो इंटरफेस पे आईपी डिफरेंट नेटवर्क के असाइन कर दिया, राइट। फिर भी कम्युनिकेशन होगा। मैं अगर इधर से 20 को पिंग करता हूँ, डायरेक्टली कनेक्टेड इंटरफेस है, तो 20 भी रिप्लाई करेगा फ्रॉम कस्टमर एंड, राइट। वेट कर लेते हैं, wait a minute. So IP route, sorry 112.10 की नेटवर्क की इंफॉर्मेशन आ रही, सॉरी मैं इसको क्लियर करता हूँ, clear PPP all. Think मुझे लग रहा है इंफॉर्मेशन अपडेट नहीं हुई है, अगेन चेक कर लेते हैं, सो आईपी रूट, राइट, अभी इंस्टॉल हो गया 20 20 20, क्योंकि रीसेट नहीं किया था मैंने उसको नेगोशिएशन को, तो अभी नेगोशिएशन रीसेट कर दिया तो किसी भी तरह का कोई इशू नहीं है। मैं पिंग करा लेता हूँ अगेन 20 20 20.1, क्योंकि पहले इसकी इंफॉर्मेशन अपडेट नहीं हुई थी। Same thing service provider end पे आ जाते हैं, सो आईपी रूट, इधर चेक कर लेते हैं, 10 की इंफॉर्मेशन अपडेट हो रही है, बिल्कुल अपडेट हो रही है, कोई इशू नहीं, तो मैं 10 के साथ पिंग करा लेता हूँ 10 10 10.1। ओके, तो देखिए इस वीडियो के अंदर मैंने काफ़ी पॉइंट्स कवर किए, आपको ट्रिपल पीओई इनेबल करके दिखाया। इनेबल करने के बाद ट्रिपल पीओई के बाद जो किस तरीके से वर्चुअल टेम्पलेट्स क्लियर क्रिएट करते हैं और कस्टमर एंड पे किस तरीके से डायलर इंटरफेस क्रिएट करते हैं। एंड आफ्टर that उसके बाद हम लोगों ने जब ट्रिपल पीओई इनेबल हो गया, इनेबल होने के बाद ऑथेंटिकेशन करके भी देखा कि चैप ऑथेंटिकेशन किस तरीके से परफॉर्म करते हैं। यहाँ तक कि अगर मैं ट्रिपल ए ऑथेंटिकेशन करके भी आपको दिखाऊं तो वो सेम प्रोसेस है जो मैंने प्रीवियस के अंदर किया हुआ था, राइट। तो इस वीडियो को यहीं पे कंप्लीट करता हूँ। Thank you so much and thanks for watching this video. अगर आपको वीडियो पसंद आ रहे हैं तो लाइक कमेंट करना ना भूलें। Thank you so much.